हाय फ्रेंड्स, मैं Saurabh Kumar M S Word 2010 in Hindi की वीडियो में आपका स्वागत। आज का टॉपिक है होम मेनू। तो होम मेनू के अंतर्गत मैं आपको इस वीडियो में फॉन्ट ऑप्शन के बारे में बताऊंगा। फॉन्ट यानी कि फॉन्ट पर आप फॉन्ट के फेस यानी कि फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज बदल सकते हैं, उसे बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं एंड अंडरलाइन कर सकते हैं। तो इन सभी ऑप्शन को जानने के लिए चलते हैं हम अपनी MS Word 2010 की विंडो पर। ये मेरी MS Word 2010 की विंडो है। हम बात करेंगे फॉन्ट ऑप्शन के बारे में, जो कि हमारे मेनू बार में होम मेनू के अंतर्गत आते हैं। आप देखेंगे ये एरिया जो आ रही है फॉन्ट की आ रही है। यहाँ पर आप फॉन्ट में कुछ भी बदलाव करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसमें चेंजिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम फॉन्ट केस की। फॉन्ट केस यानी कि फॉन्ट के स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं। वो कैसे? आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो फॉन्ट का जो स्टाइल आ रही है यहाँ पर, ये उसका नाम है क्लेवरी बॉडी, यानी कि ये हमारा फॉन्ट का स्टाइल है। आप यहाँ पर एरो पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे आपके सामने बहुत सी स्टाइलें आ रही होंगी। आप जिस स्टाइल पे जा रहे होंगे तो आपको पेज पर प्रीव्यू उसका दिखाई दे रहा होगा। तो ये खास बात है आपके MS Word 2010 की, क्योंकि ये प्रीव्यू हमारे MS Word 2003 में नहीं होता था, लेकिन अब आप आसानी के साथ कोई भी बदलाव करने से पहले उसको प्रीव्यू में देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे, चलेंगे नीचे तो बहुत से टाइप आ रहे हैं यहाँ फॉन्ट के और आपको दिखता भी जा रहा है। तो जो फॉन्ट आपको लेना है वो फॉन्ट आप यहाँ पर ले सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर ये फॉन्ट यूज करता हूँ, आप देखेंगे ये मैंने फॉन्ट यूज किया है तो देखा आपने यहाँ पर ये फॉन्ट चेंज हो गया है। अगर आपके सिस्टम में आपने और भी फॉन्ट यहाँ पर इंस्टॉल कर रखे हैं, जैसे कि आपका Hindi का होता है कुर्ती देव, इसी प्रकार से Urdu, बंगाली, इन सभी भी लैंग्वेज के अगर आप फॉन्ट यूज करते हैं तो वो आपके सिस्टम में होना चाहिए। तो उन सब की लिस्ट यहाँ पर ओपन हो गई। आप देखेंगे तो मेरा Hindi का यहाँ पर कुर्ती देव जो है वो यहाँ पर शो हो रहा है। आप देखेंगे तो Hindi में भी ये चीज़ें हमारी आ सकती हैं। आप देखेंगे तो Hindi में यहाँ पर शो हो रहा है आपका पेज पर। ओके, समझ आया होगा ना आपको। अब बात करते हैं यहाँ पर फॉन्ट के साइज की। आप फॉन्ट साइज को कंट्रोल प्लस आपका जो ग्रेटर देन आता है उससे आप इसको बड़ा कर सकते हैं, और लेसर देन कंट्रोल से दबाएंगे आप तो उससे छोटा हो जाएगा फॉन्ट आपका। और यही आप यहाँ से भी कर सकते हैं। जैसे कि मुझे अभी फॉन्ट को छोटा करना है तो आप देखो 8 नंबर पे आप छोटा हो गया है, 9 पे आप जिस तरह से बढ़ते जाएंगे फॉन्ट अपने आप ही फॉन्ट का साइज बड़ा होता हुआ दिखाई देगा। दिखाई इसलिए देगा क्योंकि ये MS Word 2010 यूज़ कर रहे हैं इसलिए।
ओके, अब आप जितना भी बड़ा करना चाहें यहाँ से बड़ा कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने यहाँ पर ये बड़ा कर दिया है, 36 रखा है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो ये 36 में हो जाएगा। यही काम आप यहाँ से भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर ए है जो बड़ा साइज में आ रहा है, तो यहाँ से समझ जाइए ये बड़ा होगा, तो आप इसे यहाँ से कितना भी बड़ा कर सकते हैं। और अगर आप छोटा करना चाहते हैं इस फॉन्ट को, तो आप यहाँ से छोटा जो ए वन के आ रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये छोटा होता जाएगा। ओके, तो मैं यहाँ पर थोड़ा इस तरह से बड़ा कर देता हूँ। अब आप देखिएगा यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपका आ रहा है बोल्ड। बोल्ड क्या होता है, मतलब कि आप अपने इस फॉन्ट को मोटा कर सकते हैं, यानी कि बोल्ड कर सकते हैं। देखा आपने बोल्ड किया, वैसे ये फॉन्ट आपका बोल्ड हो गया है। कंट्रोल प्लस वी होता है इसका शॉर्टकट की, जो आप अपने कीबोर्ड से कर सकते हैं। जैसे कि मुझे अगर इसको बोल्ड नहीं करना है तो आप फिर कंट्रोल we दबाएंगे तो ये अनबोल्ड हो जाएगा, और अगर बोल्ड करना चाहते हैं तो कंट्रोल we फिर दबाइए अपने कीबोर्ड से तो ये बोल्ड हो जाएगा। तो बोल्ड करना समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट आपका ऑप्शन आता है आपका इटैलिक। इटैलिक क्या होता है, तिरछा। ये राइट साइड में थोड़ा सा झुक जाएगा, यानी कि तिरछा हो जाएगा। तो आप जिसको सेलेक्ट करना चाहते हैं उतने को आप तिरछा कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे MS Word 2010 को इटैलिक करना है तो मैं इसको इटैलिक कर सकता हूँ यहाँ से भी, और आप चाहें तो कंट्रोल प्लस आई दबाएंगे तो भी इटैलिक हो जाएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर कंट्रोल आई दबाता हूँ तो ये इटैलिक नहीं होगा, और आप कंट्रोल प्लस आई फिर दबाते हैं तो ये इटैलिक हो जाता है। ओके, तो इटैलिक भी सीख गए आप। अब बात करते हैं हम अंडरलाइन की। अंडरलाइन क्या होता है, मान लीजिए आप कोई भी हेडिंग लिखते हैं तो हेडिंग में आप अंडरलाइन देते हैं, तो यहाँ पर भी अगर आप किसी को अंडरलाइन देना है तो यहाँ पर अंडरलाइन दे सकते हैं। जैसे कि मैंने Learn By Watch को अंडरलाइन दिया है तो देखिए यहाँ पर ये अंडरलाइन हो गई है। आप इसको भी रखना चाहते हैं अंडरलाइन तो आप इसको भी अंडरलाइन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसको अंडरलाइन कर दिया है। अब देखेंगे अंडरलाइन के साइड में एरो आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मोर अंडरलाइन आपको दिखाई देंगी। जैसे कि टू लाइन में आपका आ रहा है, एक मोटी लाइन में आ रहा है, यहाँ डॉट डॉट करके आ रहा है, यहाँ पर कुछ ज़्यादा स्पेस करके है, कुछ इस तरह से भी। तो आपको यहाँ पर कोई भी लाइन आप यूज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर अंडरलाइन पे कलर करना चाहते हैं तो आप अंडरलाइन कलर पे जाएंगे और यहाँ पर आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं, वो आपके पेज पर दिखाई देगा। आप देख रहे हैं प्रीव्यू में आप देख रहे होंगे किस तरह से कलर आ रहे हैं। सपोज that मैंने ये कलर यहाँ पर चूज किया है तो आपका ये कलर यहाँ पर शो होने लगा अंडरलाइन में। ओके, मैं फिर सेलेक्ट करता हूँ इसको और फिर यहाँ पर अंडरलाइन के यहाँ पर जाता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है मोर अंडरलाइंस, यानी कि आप इस पर क्लिक करते हैं तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। इस डायलॉग बॉक्स के अंतर्गत आप यहाँ पर देखेंगे अंडरलाइन का एरिया यहाँ पर शो हो रहा है। तो अभी मैं अंडरलाइन के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैं इसके बारे में बताऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो वहाँ से भी ज़्यादा यहाँ पर अंडरलाइन शो हो रही हैं। तो आप इसमें किसी भी अंडरलाइन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि सपोज that मैंने इस अंडरलाइन को यूज़ किया तो ये अंडरलाइन हमारे यहाँ पर प्रीव्यू में दिखा रहा है, इस तरह से आएगी। ओके, आप यहाँ पर अंडरलाइन पे कलर दे सकते हैं। तो मैंने कलर इस बार ग्रीन लिया है तो इस तरह से ग्रीन करके आ रही है। ओके, और इसके बाद आप ओके करेंगे तो देखा आपने इस प्रकार से ये अंडरलाइन इस तरह से शो होने लगी। तो आप समझ गए होंगे कि अंडरलाइंस पे हम क्या-क्या ऑपरेशन कर सकते हैं, आपको समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो में आपने फॉन्ट ऑप्शन के बारे में जाना, जिसमें कि हमने आपको फॉन्ट फेस यानी कि फॉन्ट के स्टाइल के बारे में समझाया है, फॉन्ट साइज यानी कि फॉन्ट को आप बड़ा छोटा कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं फॉन्ट को, इटैलिक कर सकते हैं और अंडरलाइन भी दे सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे फॉन्ट ऑप्शन की कुछ और ऑप्शन के बारे में, जिसमें कि मैं आपको चेंज केस यानी कि आप फॉन्ट के साथ जो भी आपने लिखा हुआ है उसमें कुछ केस होते हैं, जैसे sentence case, upper case, lower case, उन सभी केस के बारे में बताएंगे। स्ट्रिक थ्रू क्या होती है उसके बारे में बताएंगे, subscript, superscript, text highlight colour, text पर आप कलर दे सकते हैं यानी कि फॉन्ट कलर, और क्लियर फॉर्मेटिंग, जितने भी आपने कुछ भी फॉर्मेटिंग की है उसको क्लियर भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारी पिछली वीडियो देखनी है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जा सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है W W dot YouTube dot com slash learn by watch. हमसे कुछ पूछना है तो ask dot learn by watch dot com पर जाकर पूछ सकते हैं। अगर हमारी वेबसाइट विजिट करनी है या फिर हमारे बारे में कुछ नॉलेज लेनी है तो W W dot learn by watch dot com पर जाकर देख सकते हैं। और अगर हमें मेल भेजना चाहते हैं तो Saurabh at the rate learn by watch dot com पर जाकर मेल भेज सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.